हेलो दोस्तों, welcome to the HR classes. मैं Priyanka. आज हम प्रश्नों को करेंगे hindi के hindi के प्रश्नों को करेंगे। काफ़ी सारे टॉपिक्स, लगभग हमने व्याकरण का जो टॉप मतलब पोर्शन होता है हम वो कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम क्या करेंगे, एक प्रश्न सीरीज़ को, यानी इसमें कुछ थर्टी क्वेश्चन होंगे, थर्टी क्वेश्चन होंगे, आज इसको करेंगे हम। तो आपको भी कमेंट बॉक्स में साथ के साथ आंसर देना है सभी प्रश्नों के। वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको बहुत हेल्प करेंगे ये, हेल्प करेंगे ये पेपर में। तो स्टार्ट करते हैं प्रश्न सीरीज। सबसे पहले पहला क्वेश्चन देखते हैं, वा व्यंजन है। वा व्यंजन मैंने आपको पढ़ाया था, या, व और य, व, र, ल, ये हमारे चार वर्ण कौन से होते थे? अंतस्थ होते थे। कौन से होते थे? अंतस्थ। तो ये क्या होगा हमारा वा वर्ण कौन सा होगा? अंतस्थ होगा। आगे देखते हैं, पक्षी में कितने व्यंजन हैं। जो हमारा पक्षी लिखा हुआ है इसमें कितने व्यंजन हैं? तो पक्षी में कितने व्यंजन आएंगे? तीन व्यंजन आएंगे। तीन क्यों आएंगे? छा किन से बना है मिलकर? छा दो व्यंजनों से मिलकर बना होता है, का प्लस का प्लस सा से। तो क्या होगा? तीन व्यंजन, एक पा और का प्लस शा। गांव है, मतलब गांव के ऊपर जो चंद्रबिंदी लगी है, इसका पूछने का अर्थ ये है कि गांव में जो मात्रा लगी हुई है, मतलब ये बिन, ये चिन्ह लगा हुआ है, ये किसका है? तो कौन सा है? अनुनासिक। मैंने आपको वर्णमाला पढ़ाते टाइम बताया था कि जो चंद्रबिंदी होती है हमारी वो किस में आती है? अनुनासिक में आती है। आगे देखते हैं, प्रा में पूर्ण वर्ण है। प्रा क्या है? दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, तो इसमें हमें क्या पूछ रहा है? पूर्ण वर्ण पूछ रहा है। तो प्रा में जो पूर्ण वर्ण होगा वो होगा रा। क्या होगा? रा। पा इसमें आधा होगा और जो पूरा होगा वो क्या होगा? रा। अगर ऐसे ऊपर उड़ा हुआ होता है वो क्या होता है? वो रा क्या होता है? आधा होता है। जा प्लस या से बनता है। संयुक्त व्यंजनों को पूछ रहा है, संयुक्त व्यंजनों को पूछ रहा है कि जा प्लस या से क्या बनता है? तो क्या बनता है? ज्ञा ज्ञानी। जा प्लस या से क्या बनता है? ज्ञा ज्ञानी। शुद्ध वर्तनी पूछिए, शुद्ध वर्तनी बतानी है, कौन से शब्द में शुद्ध वर्तनी है? तो ये गलत है, ये भी गलत है, लेकिन ये दोनों सही है, ये दोनों सही है, उज्जवल और अध्याय। इसमें शुद्ध वर्तनी बतानी है, विरहिणी की शुद्ध वर्तनी बतानी है। विरहिणी की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? तो क्या होगी विरहिणी की शुद्ध वर्तनी? गा, यानी विरहिणी।
ये इसकी शुद्ध वर्तनी होगी। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे। कल्पांत शब्द में संधि विच्छेद होगा। जो कल्पांत शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? मैंने बताया था जिसमें बड़ी मात्रा आ जाए, बड़े आ की आ जाए, बड़ी ई की आ जाए या बड़े ऊ की मात्रा आ जाए, क्या होता था हमारा? दीर्घ संधि होती थी। कौन सी होती थी? दीर्घ संधि। क्या होगा इसका? कल्प धन अंत। कल्प धन अंत, ये वाला आ प्लस ये वाला आ मिलकर क्या हो गया? बड़ा आ। तो क्या हो गया? कल्पांत। कौन सी संधि हो गई? दीर्घ संधि। इसका अर्थ क्या होता है? सृष्टि का अंत, प्रलय कह सकते हैं या सृष्टि का अंत। माहेश्वर में संधि बताइए, तो माहेश्वर में कौन सी संधि होगी? मैंने बताया था एक मात्रा जिन सब जिन में भी आ जाए वो उसमें, मतलब एक मात्रा जिन शब्दों में आती है वो कौन सी शब्द हो, कौन सा संधि होती थी? वो होती थी वृद्धि संधि। इसका जो संधि विच्छेद होगा वो क्या होगा? संधि विच्छेद होगा महा धन ऐश्वर्य। महाऐश्वर्य का संधि विच्छेद होता है महाधन ऐश्वर्य। जीवेषणा का संधि विच्छेद बताइए, तो जीवेषणा का संधि विच्छेद क्या होगा? जीव प्लस एषणा। क्या होगा? जीव, जीव प्लस एषणा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कौन सी यण संधि है? यण संधि को पहचानने का मैंने आपको बहुत ही अच्छा तरीका बताया था, आप सब मुझे इसमें बताएंगे कौन सा होगा। तो जो यण संधि होती थी उसके, उसका पहचानने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता था कि या और बा के आगे कोई ना कोई आधा अक्षर होता था, कोई ना कोई क्या होता था? आधा अक्षर होता था। तो इन चारों में कौन सा आधा अक्षर है? दिव्यगम। कौन सा है? दिव्यगम। तो यही क्या होगा हमारा ग्यारह का आंसर, यानी यण संधि जो है वो कौन सी है हमारी? दिव्यगम। आगे देखते हैं, पवन शब्द में संधि है। पवन शब्द में कौन सी संधि है? मैंने बताया था कि आधा अक्षर नहीं आएगा, लेकिन बीच में क्या आएगा? या और वा आएगा। तो हमारी कौन सी संधि होगी? अयादि संधि। कौन सी? अयादि। और इसका संधि विच्छेद क्या होगा? प प्लस अन, प प्लस अन, अयादि संधि। आगे देखते हैं, सदैव में संधि है। तो सदैव में संधि बतानी है आपको, सदैव में कौन सी संधि है? तो कौन सी संधि होगी? दो मात्राएं जिसमें आती थी उसमें कौन सी संधि होती थी? वृद्धि संधि। ऐसी दो मात्राएं या फिर ऐसी ऐसी दो मात्राएँ। तो ये कौन सी होती थी? हमारी वृद्धि संधि होती थी। और इसका संधि विच्छेद क्या होगा? सदा धन एव। सदैव का संधि विच्छेद होगा सदा धन एव। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे। चंद्रवदन में समास बताना, चंद्र जैसा वदन क्या बताई जा रही है? विशेषता बताई जा रही है, विशेषता बताई जा रही है। और कौन से समास में विशेषता बताई जाती थी? मैंने आपको साफ साफ बोला था कि कर्मधारय समास जो हमारा होता था उसमें क्या होता था? विशेषता बताई जाती। अव्ययीभाव में क्या होता था? आगे उपसर्ग लगा होता था। आगे क्या लगा होता था? उपसर्ग लगा होता था। किसमें? अव्ययीभाव समास में। द्विगु में क्या होता था? संख्याएं आती थी। और द्वंद्व में क्या होता था? योजक चिन्ह आता था, जैसे माता पिता, माता पिता, ऐसे शब्द जो आते माता पिता, दिन रात, कम अधिक, ये सारे शब्दों में क्या क्या कौन सा समास होता था? द्वंद्व समास होता था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यथाविधि में समास है। यथाविधि क्या है? उपसर्ग लगा हुआ है, यथा, कौन सा समास होगा? अव्ययी भव। यथाविधि, यथाशक्ति, आजन्म, अजन्मा, आमरण, इनमें कौन से समास होते थे? अव्ययी भव। मन माना, मन माना में समास है मन से माना, जिसमें विभक्ति आती थी वो कौन सा समास होता था? हमारा तत्पुरुष समास। कौन सा समास होगा इसमें? तत्पुरुष समास। आगे देखते हैं चरण कमल। चरण कमल में कौन सा समास है? तो चरण की जो तुलना की गई है वो किसके समान की गई है? कमल के समान की गई है। किसके समान की गई है? कमल के समान की गई है। यानी जो चरण की क्या है विशेषता बताई जा रही है, तो कौन सा समास होगा? कर्मधारय समास। कौन सा होगा? कर्मधारय समास। आगे देखते हैं तत्पुरुष समास का उदाहरण है, उदाहरण नहीं है, तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है पूछा है। तो अभी मैंने बताया था कि तत्पुरुष में क्या होता था, उसमें बीच में विभक्ति आती थी। यज्ञ सैनी, यज्ञवेदी, ग्रामवासी, ग्राम केवासी, राजकुमार और अजन्मा, जिसमें आगे जन्म के आगे क्या लगा है? आ उपसर्ग लगा हुआ है, तो इसमें कौन सा समास होगा? इसमें हमारा अव्ययीभाव होगा, अव्ययीभाव, ना कि तत्पुरुष। तो हमारा आंसर क्या होगा? यही होगा अजन्मा। आगे देखते हैं दोपहर में समास है, दोपहर में समास है, तो दोपहर, दो पहर, यानी दो पहरों को जो मतलब दो समयों को जो मिलाने वाला पहर होता है उसको क्या बोलते हैं? दोपहर। और दो पहर होता है इसलिए क्या होगा? द्विगु समास। किससे हो रहा है? संख्या से। वीणा पाणी में समास है तो वीणा पाणी किसके लिए होता है? माँ सरस्वती के लिए होता है। तो कौन सा होगा? अन्य पद प्रधान है, कौन सा है? बहुव्रीहि समास होगा। आगे देखते हैं, जिस समस्त पद में पूर्व या उत्तर पद की बजाय किसी अन्य अर्थात अर्थ की प्रधानता होती है, मतलब किसी तीसरे ही पद की प्रधानता होती है, वो कौन सा समास कहलाता है हमारा? कौन सा समास कहलाता है? बहुव्रीहि। अभी बताया जिसमें ना तो पहला पद प्रधान होता है ना दूसरा, कौन सा पद प्रधान होता है? कोई अन्य यानी तीसरा पद जो प्रधान होता है उसे क्या कहते हैं हम? बहुव्रीहि समास कहते हैं। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास मैंने अभी बताया कि द्वंद्व समास में क्या ज्यादातर विलोम शब्द जो होते थे वो आते थे हमारे उल्टे, जिसका मतलब किसी शब्द का उल्टा होगा वही आएगा। दिन दिन, दिन दिन नहीं आ सकता। दिन दिन क्या है? सेम शब्द है दोनों। रातों रात यानी रात ही रात में। वीर पुरुष, वीर पुरुष भी नहीं आएगा। कौन सा आएगा? आज कल। ये क्या है हमारा? यही हमारा द्वंद्व समास है, आज और कल। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द, तत्सम रूप है? मतलब तत्सम शब्द बताना है कुल मिलाकर। रात क्या है हमारा? तद्भव है, अंधियारा भी और अंधेरा भी और अंधियारा भी। अंधकार जो है वो क्या है हमारा? तत्सम रूप है। अंधकार कैसा है? तत्सम रूप है। अशुद्ध युग्म कौन सा है? अशुद्ध युग्म मतलब गलत को पहचानना है, इसमें गलत कौन सा है। सौदागर किस भाषा का शब्द है? तो फारसी भाषा का शब्द है। सम्मन किसका है? अंग्रेजी भाषा का है। किताब किसका है? अरबी शब्द है। लेकिन जो अलमारी शब्द है वो कौन सा है? पुर्तगाली है, पुर्तगाली भाषा का है, ना कि तुर्की का। तो हमारा आंसर क्या होगा? गा यानी अलमारी। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, आपको पेपर में सीधे सीधे देखने को मिल जाए। पूरा इसको करके जाना है और लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। अपने दोस्तों में भी शेयर करना, बताना कि कैसी बढ़िया क्लास होती है यहाँ पर। तो 25 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, ब्लोम की दृष्टि से असंगत युग्म है। तो ब्लोम की दृष्टि से जो संगत मतलब जिसका ब्लोम गलत दिया हुआ है हमें वो छांटना है। अज्ञ का विज्ञ बिल्कुल ठीक है, अगातन का पुरातन बिल्कुल ठीक है, अजय का विजय बिल्कुल ठीक है, लेकिन अर्वाचीन का नवीन नहीं होता है, प्राचीन होता है। अर्वाचीन का क्या होता है? प्राचीन।
स्वधर्म शब्द का विलोम है। स्वधर्म का होता है परधर्म। क्या होता है? परधर्म। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, थाली का वैगन से अभिप्राय है। इसमें मुहावरा पूछा है कि जो थाली का वैगन मुहावरा होता है इसका अर्थ क्या होता है। इसके लिए कौन सा जो शब्द है, हम चौड़ा होना, गोला होना, अधिक चिकना होना, लेकिन जो हमारा सही आंसर होगा वो होगा एक सिद्धांतहीन व्यक्ति, जिसका कोई सिद्धांत नहीं होगा, जिसकी कोई बात नहीं होगी, वो क्या होगा? सिद्धांतहीन व्यक्ति, यानी थाली का बैंगन। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, गायक का संधि विच्छेद होगा। तो गायक का संधि विच्छेद क्या होगा? गे प्लस अक। संधि कौन सी होगी? अयादि संधि। कौन सी संधि होगी? अयादि संधि। क्वेश्चन नंबर उनतीस, रा और प्लस माँ का रूप क्या होगा? अभी मैंने ऊपर बताया था कि जब हमने प्रा शब्द किया तो इसमें क्या था? रा हमारा पूर्ण था, लेकिन यही अगर हम रा हमारा ऐसे पहले आता है और माँ ऐसे आता है तो हम इसको कैसे लिखेंगे? रा को हम माँ के ऊपर उड़ाते हैं तो हमारा जो सही रूप होगा वो क्या होगा? माँ। उत्क्षिप्त वर्ण बताना है, उत्क्षिप्त व्यंजन कौन सा है? तो उत्क्षिप्त व्यंजन कौन सा होता है? डा और डा। डा और डा, ये दोनों जो वर्ण होते हैं यही हमारे क्या कहलाते हैं? उत्क्षिप्त वर्ण होते हैं। आपको मुझे कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में अंतस्थ वर्ण बताने हैं, संयुक्त व्यंजन बताने हैं और और लुंठित बताना है। ये मैंने आपको करा दिए हैं वर्णमाला में, तो एक क्वेश्चन के आंसर ज़रूर दें। इन प्रश्नों के आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करके बताएं। क्लास कैसी लगी ये भी कमेंट करें। आज के लिए इतना ही करेंगे। क्लास को लाइक शेयर करना ना भूलें। क्लास कैसी लगी ज़रूर बताना। Thank you so much.